Hello, good afternoon everyone, myself Chhaya. आप सभी लोग कैसे हैं? आई होप आप सभी लोग बहुत बढ़िया होंगे। तो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं नेक्स्ट चैप्टर जो कि है chapter 8 geography का, क्लास सिक्स की geography का, जिसका नाम है आ, इंडिया में climate एंड climate के अकॉर्डिंग vegetation एंड यहाँ पे wildlife कैसी पाई जाती है ना। तो हम इसके बारे में कुछ डिस्कस करेंगे। तो कुछ बेसिक टर्म्स इसमें दिए हुए हैं, उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे और इस चैप्टर के बारे में हम डिटेल से पढ़ने वाले हैं, राइट। तो सबसे पहले ये वेदर है, यहाँ पे वेदर एक वर्ड है जो कि यूज़ होना है बार बार, एंड climate, जिसके नाम पर हमारे चैप्टर का ही नाम रखा गया है climate, vegetation and wildlife, है ना। तो वेदर क्या होता है? वेदर होता है, वेदर यानी डे टू डे जो चेंजेस आते हैं डे टू डे, उन्हें उसे हम बोलते हैं वेदर। जैसे कि टेम्परेचर हर दिन का अलग अलग रहता है, day to day temperature change change होता रहता है। तो वेदर में क्या आएगा, जैसे कि हमारा टेम्परेचर है, टेम्परेचर चेंज होता है, कभी कभी क्या होती है रेनफॉल हो जाती है। तो ये क्या है, इसे हम बोलेंगे कि जो आज का जो टेम्परेचर है या तो कम है या ज़्यादा है, रेनी डे है या हॉट डे है, इस तरीके से हम बोल बोल सकते हैं, या कोल्ड डे है आज, है ना। तो इसे हम बोलते हैं वेदर। वेदर यानी एक एक या दो दिन का वेदर, मतलब चेंजेस क्या हुए, एक या दो दिन में जो चेंजेस रहते हैं उसे हम वेदर बोलते हैं। जबकि जो climate रहता है, जबकि जो climate होता है वो एक या दो दिन, एक या दो दिन के एनवायरनमेंट में चेंजेस को नहीं देखते हैं, वो रहता है कई साल, कई साल हो जाती है, कई सालों में जो चेंजेस आया या कई सालों से यहाँ पे किस तरीके का climate बना हुआ है, किस तरीके से यहाँ पे कोल्ड है या हॉट है या यहाँ पे रेन किस तरीके से होती है, उसका एवरेज निकाला जाता है, उसे हम बोलते हैं climate, है ना। तो climate होता है, climate होता है वेदर का एवरेज कई सालों में, in many years, many years का यहाँ पे काउंट किया जाता है मैनी ईयर्स में। और ये क्या रहता है, average of weather, average of weather in many years, है ना। तो इसे हम बोलते हैं climate. तो यहाँ पे हम climate के बारे में पढ़ेंगे कि हमारा इंडिया है, इंडिया का climate कैसा है इसका, जो कि कई सालों से हमारे इंडिया में climate कैसा बना हुआ है और ये climate कैसे डिसाइड होता है, है ना। हम देखेंगे जो हमारा इंडिया है, इंडिया, इंडिया यहाँ पर नेपाल है, नेपाल एंड यहाँ पर भूटान, ये हमारी नाइबर कंट्री है भूटान। एंड यहाँ पे है श्रीलंका, श्रीलंका। तो देखेंगे कि हमारा इंडिया है, उसमें climate कैसा है, किस तरीके से सीजन्स रहते हैं। तो हमारे इंडिया में टोटल फोर तरीके का सीजन रहता है। सीजन ऐसे सीजन हो गया जिसे हम बोलते हैं कोल्ड वेदर सीजन, एक है cold weather season, cold weather season रहता है हमारा दिसंबर से लेके दिसंबर से लेके फरवरी तक। दिसंबर से लेके ठंड का ठंड का यहाँ पर climate रहती है हमारे इंडिया में। एंड दूसरा है hot weather season, hot weather hot weather season, जो कि हॉट वेदर सीजन रहता है हमारा March to March to May, March to May रहता है। हॉट वेदर सीजन हमारा रहता है March to May and cold weather season रहता है दिसंबर टू फरवरी, राइट। इस तरीके से और सीजन, एक और सीजन रहता है मानसून सीजन, मानसून सीजन, और जिसे हम बोलते हैं मानसून सीजन को ही हम बोलते हैं south west monsoon season, south west monsoon monsoon season, monsoon season, right. And ये मानसून सीजन जो रहता है साउथ वेस्ट मानसून सीजन रहता है, ये रहता है जून टू, ये रहता है मानसून सीजन रहता है June to June to June to September, right. And then एक और मानसून रहता है, एक और सीजन रहता है जिसे हम बोलते हैं retreating retreating monsoon season. अब इनके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे अभी। रेट्रीटिंग मानसून सीजन जो रहता है वो रहता है अक्टूबर अक्टूबर और नवंबर में। अक्टूबर एंड अक्टूबर टू नवंबर रहता है हमारा रेट्रीटिंग मानसून सीजन। तो ये इनके बारे में हम डिटेल में पढ़ते हैं ये सीजन्स के बारे में। तो मानसून यहाँ पे कोल्ड वेदर सीजन रहता है, वो कोल्ड वेदर सीजन इसलिए रहता है क्योंकि जो हमारा जो इंडिया सबकॉन्टिनेंट है वो यहाँ पर फेब्रुवरी टू दिसंबर में यहाँ पर जो रेज पड़ती है ना सन की सन की रेज वो यहाँ पे डायरेक्ट नहीं पड़ती हैं, वो ऐसी डायरेक्ट नहीं पड़ती हैं। वो क्या है, इसके पार्ट पे ना वो डायरेक्ट ना पड़ के, क्योंकि हम इसमें इस टाइम हमारे हमारा जो कंटिनेंट है वो नदर्न हेमिस्फेयर में है, नदर्न हेमिस्फेयर में है, जबकि जो दिसंबर और फरवरी के बीच में हमारा जो कंटिनेंट है वो सन से बहुत दूर होता है, दूर रहता है, मतलब जो सन सन की पोजीशन है इधर कहीं रहती है इस तरीके से। तो जो सन की रेज पड़ेंगी वो डायरेक्ट ना पड़ के तिरछी पड़ती हैं इस तरीके से। इस वजह से जो यहाँ पर सन की जो रेज हैं वो कम पहुँच पाती हैं, जिसकी वजह से जो हमारे इंडिया है वो कोल्ड फील करता है, और ख़ास तौर पे इसका नदन वाला नदन वाला पार्ट ज़्यादा कोल्ड फील करता है, है ना। तो इस वजह से यहाँ पे दिसंबर और फरवरी में कोल्ड वेदर सीजन रह, कोल्ड वेदर रहता है, राइट। और जैसे ही फिर मार्च से अब मई में देखेंगे तो हम ये सन की पोजीशन सन की पोजीशन चेंज हो जाती है, सन की पोजीशन चेंज हो जाती है। वो क्या रहता है, हमारे इस नदन वाले इस साइड शिफ्ट हो जाएगा यहाँ पर, माना कि यहाँ पर सन है। तो अब अगर अब हम देखेंगे तो सन की जो रेज पड़ेंगी वो इंडियन सब कंटिनेंट में वो सीधी पड़ेंगी, जिसकी वजह से क्या होगा कि जो हमारा इंडिया सब कंटिनेंट है वो गर्म होगा, गर्म होगा, जिसकी वजह से हमारे यहाँ पर हॉट वेदर हो जाएगा। तो ये रहता है मार्च टू मई तक। देन देखेंगे मानसून सीजन, और जिसे हम बोलते हैं साउथ वेस्ट मानसून सीजन। तो इसमें क्या रहता है, इसमें क्या रहता है, मई के बाद, मई के बाद इधर मानसून आता है। इस साइड हम देखेंगे इधर से, ये हमारा, ये है बे ऑफ बंगाल, ये बे ऑफ बंगाल है। एंड इधर हम देखेंगे, इधर इधर क्या है, अरेबियन सी। ये हमने सी के बारे में पढ़ा था, ये इसके सदन सदर्न पार्ट में है अरेबियन सी, अरेबियन सी। इधर से क्या होगा कि जो भी विंड उठेंगी, विंड के साथ जो पानी उठेगा, पानी पानी उठेगा, वो इस तरीके से चलेंगी अरेबियन सी से हमारे सब कंटिनेंट की साइड, और एंड बे ऑफ बंगाल से भी इस तरीके से, इस तरीके से विंड चलेंगे इस तरीके से। तो क्या होगा, जो हमारी कंट्री है इंडिया है, उसमें जहाँ पे भी ये विंड, विंड है, जो हॉट विंड है जिसमें पानी है, मॉइस्चर, मॉइस्चर है, वो अब विंड हमेशा जब भी अरेबियन सी से चलेगी तो वो मॉइस्चर लेके चलेगी, क्योंकि ये सी है। तो जहाँ पे भी इसे माउंटेन्स मिलेंगे, ये माउंटेन्स से जैसे यहाँ पर हिमालय है, यहाँ, यहाँ पे हिमालय है, एंड इधर हम देखेंगे, इधर यहाँ पे है जो वेस्टर्न घाट है, इधर है ईस्टर्न घाट। जहाँ पे भी ये माउंटेन से टकराएंगी तो वहाँ वहीं पे बारिश हो जाएगी। इस तरीके से जो हमारी पूरी कंट्री में बारिश होती है, है ना। और इस, ये अलग-अलग टाइम पे बारिश होती है, कुछ एक दो दिन, एक दो तीन दिन का डिफरेंस भी रहता है। जैसे जैसे ये विंड आगे बढ़ती जाती है उस तरीके से हमारी कंट्री में बारिश होती है, राइट। तो ये हो गया हमारा मानसून सीजन, और जिस साउथ वेस्ट मानसून सीजन रहता है जो जून टू सितंबर तक रहता है।
देन है हमारा रेट्रीटिंग मानसून सीजन। अब रेट्रीटिंग का मतलब है लौटता हुआ, मतलब जब जब ये मानसून सीजन मतलब बारिश का सीजन जब लौटता है, बारिश का सीजन जब ख़त्म होता है तो क्या होगा कि जो जो हमारी जो विंड की डायरेक्शन है ना, विंड की डायरेक्शन अब अलग हो जाएगी। विंड की डायरेक्शन क्या हो जाएगी, अलग हो जाएगी। अब क्या होगी, विंड की डायरेक्शन इस तरीके से हो जाएगी, मतलब जो हमारी मेनलैंड है इंडिया, इधर से अब ये बे ऑफ बंगाल साइड ही चलने लगेगी, इस तरीके से बे ऑफ बंगाल साइड चलने लगेगी, जिससे क्या होगा, जो इंडिया के कुछ पार्ट हैं, जैसे यहाँ पे तमिलनाडु है, यहाँ तमिलनाडु है, तमिलनाडु में तमिलनाडु में रेट्रीटिंग मानसून की वजह से बारिश होती है, क्योंकि यहाँ पर जो कुछ माउंटेन्स हैं, ये यहाँ पर माउंटेन्स हैं, वहाँ से उनकी वजह से ये जो विंड आती है इधर से आके टकराती है तो यहाँ पर बारिश हो जाती है, है ना। तो इसे हम बोलते हैं रेट्रीटिंग मानसून, मतलब लौटता हुआ मानसून जो साउथ वेस्ट मानसून के बाद। तो ये रहता है अक्टूबर टू नवंबर। तो हम देखते हैं कि सर्दी के मौसम में भी बारिश रहती होती है किसी किसी जगह, तो वो ये रहता है तमिलनाडु वाला एरिया एंड आंध्र प्रदेश वाला एरिया, राइट। तो ये हुआ हमारा रेट्रीटिंग मानसून। देन हम देखेंगे, अब हम देखेंगे कि नेचुरल vegetation, नेचुरल vegetation क्या होती है। नेचुरल vegetation का मतलब होता है कि जो vegetation human beings, without human beings के इंटरफेरेंस से ये डेवलप होती है, ग्रो होती है, उन्हें हम नेचुरल vegetation बोलते हैं, है ना। उसे हम नेचुरल vegetation बोलते हैं, उसे हम नेचुरल vegetation बोलते हैं। विदाउट विदाउट ह्यूमन बींग्स के, विदाउट ह्यूमन के इंटरफेरेंस के जो vegetation डेवलप होती हैं, vegetation मतलब पेड़ पौधे छोटे बड़े, है ना, उसे हम बोलते हैं नेचुरल vegetation. तो क्या रहता है कि जो इंडिया में जो क्लाइमेट है, उस क्लाइमेट के अकॉर्डिंग कहाँ पे हॉट है, कहाँ पे रेनी सीजन है, कहाँ पे कोल्ड सीजन है, उसके अकॉर्डिंग ही vegetation भी, पेड़ पौधे भी डेवलप होते हैं। तो हम अपनी कंट्री में देखेंगे इस तरीके से कई तरीके के फॉरेस्ट पाए जाते हैं, कई तरीके के फॉरेस्ट पाए जाते हैं हमारे इंडिया में हम देखेंगे तो, है ना, कई तरीके के फॉरेस्ट पाए जाते हैं, जिस तरीके से tropical rain forest, tropical rain forest, tropical rain forest कौन रहते हैं, जो ट्रॉपिक ट्रॉपिकल एरिया में पाए जाते हैं। ट्रॉपिकल एरिया मतलब tropic of Cancer and equator के बीच में जो पाए जाते हैं। तो ये हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, ये हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है। एंड इसके इस साइड, इसी, इस साइड वाले एरिया में ये हमारा इक्वेटर जाता है साउथ से होके, है ना, ये है इक्वेटर, इक्वेटर। तो इस, इस वाले एरिया में, इस वाले एरिया में हम देखेंगे कि इधर पे ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट पाए जाते हैं, मतलब एवरग्रीन फॉरेस्ट पाए जाते हैं, क्योंकि इस वाले पोर्शन में बहुत ज़्यादा रेन होती है। हमने देखा कि जो, अ, साउथ वेस्ट मानसून आते हैं सबसे पहले इधर ही आते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो वेस्टर्न घाट है एंड यहाँ पे ईस्टर्न घाट है, इनकी वजह से और इधर पे कुछ माउंटेन्स, इसकी वजह से यहाँ पे बहुत ज़्यादा रेन रहती है। एंड हम ईस्टर्न वाले पार्ट में भी देखेंगे यहाँ पे भी कुछ माउंटेन्स हैं जिनकी वजह से जो एयर टकरा के आती है तो यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा रेन रहती है। ज़्यादा रेन होने की वजह से यहाँ पे रेन फॉरेस्ट पाए जाते हैं जो कि हमेशा ग्रीन रहती हैं, इसलिए इन्हें एवरग्रीन फॉरेस्ट भी बोलते हैं। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट को एवरग्रीन फॉरेस्ट भी बोलते हैं। तो और इसमें जो, अ, प्लांट्स पाए जाते हैं जैसे कि, अ, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में वो हुए महोगनी हुआ, महोगनी, रोजवुड, रोजवुड एंड बहुत सारे प्लांट्स पाए जाते हैं ना। ये, ये प्लांट जो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में है वो मेन है, और भी बहुत सारे प्लांट्स पाए जाते हैं जो कि हमेशा जिन्हें ज़्यादा, जो ज़्यादा रेन में उग सकते हैं, ज़्यादा रेन में रह सकते हैं, वो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में पाए जाते हैं। एंड ट्रॉपिकल डेसिडुअस फॉरेस्ट कहाँ पे रहते हैं? ट्रॉपिकल डेसिडुअस फॉरेस्ट, फॉरेस्ट वहाँ पे रहते हैं ये जहाँ पर थोड़ी जो जहाँ पे थोड़ी जो रेन कम होती है, मतलब जो जहाँ पर ये रेन फॉरेस्ट के लिए ज़्यादा रेन चाहिए रहती है, जबकि जो ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट के लिए उससे कम रेन होती है। जैसे कि हमारा ये सेंट्रल पार्ट वाला एरिया, ये हमारा सेंट्रल पार्ट वाला ये वाला एरिया आ जाएगा यहाँ पर, इधर कहीं, तो यहाँ पर पाए जाते हैं ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट। ये डेसिडियस फॉरेस्ट क्या रहते हैं, ये हमेशा पूरे साल में हरे भरे नहीं रहते हैं, ये अपने एक पर्टिकुलर समय पे, पर्टिकुलर टाइम पे एक साल में से अपनी लीव्स को सेट कर देते हैं, मतलब लीव्स को गिरा देते हैं, जिसकी वजह से ये सूखे सूखे भी नजर आते हैं, है ना। तो इन्हें हम बोलते हैं ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट। और जैसे कि ये, ये पाए जाते हैं हमारा यूपी वाला पोर्शन हुआ, एमपी वाला पोर्शन हुआ, एंड यहाँ बिहार है, इधर ये पाए जाते हैं। और इधर कहीं गुजरात वाला पोर्शन भी है, इधर इधर ये पाए जाते हैं। इस तरीके से हम देखेंगे तो। और इसमें जैसे कि, और इसमें जो प्लांट्स पाए जाते हैं जैसे कि नीम हुआ, नीम है, शीशम है, शीशम है, नीम शीशम है, है ना। इस तरीके के जो प्लांट हैं वो ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट में पाए जाते हैं। और भी बहुत सारे प्लांट्स हैं, है ना।
और देन उसके बाद है थॉर्नी फॉरेस्ट। थॉर्नी फॉरेस्ट कहाँ पे पाए जाएँगे? थॉर्नी फॉरेस्ट जहाँ पे ड्राई वेदर रहेगा, ड्राई क्लाइमेट रहेगा, है ना। वेदर बोलना सही नहीं रहेगा, जहाँ पे ड्राई क्लाइमेट रहेगा। तो ड्राई क्लाइमेट हम जाएँगे तो ये राजस्थान वाला पोर्शन है, ये डिजर्ट वाला पोर्शन है। तो इस पोर्शन में हम देखेंगे कि यहाँ पर कम रेनफॉल होती है। हमारे इंडिया में यहाँ पर कम रेनफॉल होती है। कम रेनफॉल की वजह से क्या होता है कि जो यहाँ के जो प्लांट्स रहती हैं वो अपनी लीव्स रहती हैं। जैसे ये प्लांट्स है, ये उसकी लीव है ना, इस तरीके से रहती हैं, प्लांट की लीव इस तरीके से रहती हैं। लेकिन यहाँ जो राजस्थान, इधर जो जो डिजर्ट रहता है, डिजर्ट एरिया रहता है, यहाँ पर प्लांट्स अपनी जो लीव्स रहती हैं उनमें मॉडिफिकेशन कर लेता है। ये लीव्स इस तरीके से ना हो कि हो के ये कांटे की तरह हो जाती हैं, स्पाइनी हो जाती हैं, इस तरीके से, इस तरीके से हो जाती हैं कांटों के जैसी, जिससे कि यहाँ पर, जिससे कि यहाँ पर जो, जो जो इवोपरेशन है, इवोपरेशन से बचा जा सके, है ना। तो इस वजह से यहाँ पर जो पाए जाते हैं वो थॉर्नी बसेस रहती हैं। जैसे कि हमने कैक्टस देखा, कैक्टस को हम जनरली ऐसे देखते हैं, उसका स्टेम ऐसे रहता है और उसमें इस तरीके से कांटे कांटे लगे रहते हैं, इस तरीके से। एक कैक्टस हुआ, खैर है, उसमें कांटे कांटे लगे रहते हैं, खैर का पेड़ रहता है, आपने देखा होगा अगर इस एरिया से आप बिलोंग करते होंगे तो ये, ये इसमें पाए जाते हैं। तो जैसे कैक्टस है, कैक्टस, खैर, है ना, इस तरीके से और भी प्लांट्स पाए जाते हैं। ये हमारे राजस्थान गुजरात वाले एरिया में पाए जाते हैं, है ना। यहाँ गुजरात वाला एरिया है एंड ये राजस्थान वाला एरिया, तो ये हमारा डिजर्ट एरिया आता है। देन है हमारा माउंटेन vegetation. देन है हमारा माउंटेन vegetation. माउंटेन वेजिटन, vegetation हम नाम से ही समझ सकते हैं कि जो माउंटेन्स पर जो vegetation पाई जाती है उसे हम बोलते हैं माउंटेन vegetation, है ना, इस तरीके से। तो हमें पता है कि जो माउंटेन्स हैं वो हमारे नॉर्थ में माउंटेन्स पाई जाती हैं, हिमालय माउंटेन्स, यहाँ है हिमालय माउंटेन्स, है ना। इधर है अरावली माउंटेन्स, यहाँ है वेस्टर्न घाट्स एंड यहाँ है ईस्टर्न घाट्स, राइट। तो हम देखेंगे कि, कि जो जहाँ ये यहाँ पर जो माउंटेन्स पाई जाती हैं, इधर हिमालय में जो माउंटेन्स पाई जाती हैं वो है माउंटेन vegetation, ये हिमालय, राइट, ये हिमालय है। यहाँ पर जो vegetation रह, vegetation रहती है वो कैसी है, ये जनरली इस तरीके से रहती हैं, इस तरीके से कौन कौन जैसा शेप बना लेती हैं, इस तरीके से। ये पूरा पेड़ है, ये कौन रह, कौन जैसा शेप बना लेती हैं, इसलिए यहाँ पर जो vegetation रहती है वो उन्हें बोलती हैं कोनीफेरस, कोनीफेरस प्लांट्स। यहाँ पे कोनीफेरस प्लांट्स रहते हैं, है ना। तो इस तरीके से यहाँ पे जैसे कि यहाँ पर चीड़ हुआ, कोनीफेरस प्लांट्स के नाम हम देखेंगे तो वो है चीड़ हुआ, देवदार हुआ, देवदार हुआ, है ना, इस तरीके की vegetation यहाँ पर पाई जाती हैं जो माउंटेन्स रीजन है, है ना। देन, देन हमारे इंडिया में ऐसे भी एरिया हैं जहाँ पर दलदल है, मतलब जहाँ पर पानी भरा हुआ रहता है और बहुत सारे, अ, यहाँ पर रेत इकट्ठी हो गई है, दलदल पानी भरा हुआ है, तो यहाँ पर जो फॉरेस्ट पाए जाते हैं उन्हें बोलते हैं हम मैंग्रोव फॉरेस्ट। और ये वाला रीजन हमारा कौन सा है, मैंग्रोव वाला, ये है हमारा, ये जो हम देखेंगे जो गंगा रिवर जाती है एंड ब्रह्मपुत्र रिवर इधर से आती है, ये दोनों जहाँ पे यहाँ वेस्ट बंगाल में जब एक डेल्टा बना लेती है, सुंदरबन डेल्टा वेस्ट बंगाल बांग्लादेश में एंड इधर पे, तो यहाँ पे क्या रहता है, यहाँ पे है, इधर इस रीजन में है सुंदरबन डेल्टा, सुंदरबन डेल्टा, यहाँ है सुंदरबन डेल्टा। तो यहाँ पे जो, यहाँ पे जो vegetation पाई जाती है वो मैंग्रोव vegetation रहती है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक दलदली एरिया है, दलदली एरिया एकदम पानी भरा रहा, भरा रहता है बहुत सारे, तो वहाँ पे रहती है मैंग्रोव फॉरेस्ट। तो यहाँ पे एक सुंदरी नाम का प्लांट पाया जाता है, सुंदरी, इसी के, इसी के नाम पर इस, इस पूरे इस डेल्टा का नाम सुंदरबन डेल्टा रखा गया और ये हमारे पूरे वर्ल्ड का एक सबसे बड़ा डेल्टा है सुंदरबन डेल्टा, है ना। देन इसके बाद है wildlife, है ना। ये हमारे पूरा रेन, अ, रेन, अ, पूरे इस क्लाइमेट के अकॉर्डिंग vegetation का डिस्ट्रीब्यूशन हुआ हमारे इंडिया में। देन हम, अ, अ, क्या देखते हैं कि टाइम के अकॉर्डिंग प्लांट्स हैं vegetation ना ये कम होते जा रहे हैं, क्योंकि आज की पॉपुलेशन डेवलपमेंट चाहती है, डेवलपमेंट की वजह से डिफॉरेस्टेशन होता जा रहा है, पेड़ पौधों की कटाई होती जा रही है, जिसकी वजह से हमारे, अ, फॉरेस्ट नष्ट होते जा रहे हैं। ये फॉरेस्ट हमारे कई, हमें कई तरीके से यूज़, मतलब एक तरीके से हमारे जीने के लिए बहुत आवश्यक है, क्योंकि प्लांट ही हमें जो हम ओ टू लेते हैं, जो ऑक्सीजन लेते हैं, हमें ऑक्सीजन प्रोवाइड कराते हैं। दूसरा जो सी ओ टू हम छोड़ते हैं, जो सी ओ टू हम छोड़ते हैं उसे ये अपना भोजन मान के ले लेते हैं, जिसकी वजह से सी ओ टू की मात्रा ज़्यादा नहीं बढ़ पाती है। और बहुत सारे, बहुत सारे मेडिसिनल प्लांट्स रहते हैं, बहुत सारे जैसे हम फर्नीचर बनाते हैं, ज़्यादातर देखेंगे बहुत सारी चीज़ें हमारे घर में लकड़ी की बनी हुई रहती हैं। इस तरीके से फॉरेस्ट के बहुत सारे, अम, उपयोग हैं, यूजेस हैं। एंड ये हमारे डिफॉरेस्टेशन जो इरोजन होता है, इरोजन, इरोजन होता है, इरोजन को रोकता है अगर vegetation किसी जगह पे अच्छी है, है ना। इस तरीके से vegetation के यूज़ हैं, है ना। देन देखेंगे wildlife. अब क्या है wildlife, climate के अकॉर्डिंग हमारे इंडिया में wildlife भी रहती है। जैसे कि हम नॉर्थ में जाएंगे, इंडिया के नॉर्थ में जाएंगे तो अलग wildlife होगी, एंड साउथ में जाएंगे और जैसे हॉट वेदर, हॉट क्लाइमेट है या कोल्ड क्लाइमेट है, रेनी क्लाइमेट है, उसके अकॉर्डिंग wildlife यानी एनिमल्स वगैरह, एनिमल, इंसेक्ट्स, रेप्टाइल्स, मैमल्स पाए जाते हैं उसके अकॉर्डिंग। तो हम देखेंगे कि जो हमारा डेजर्ट एरिया है वहाँ पे कैमल पाए जाते हैं, हमारा जो डेजर्ट वाला एरिया है, है ना।
ये हमारा इंडिया, दोबारा इसका मैप देखते हैं अप, अपने इंडिया का। तो जो डिजर्ट वाला एरिया रहता है वहाँ पे अलग तरीके की वाइल्ड वाइल्ड एनिमल्स रहते हैं। एंड जो जहाँ पे कोल्ड वेदर रहता है वहाँ पे अलग अलग रहते हैं, है ना। उस तरीके से जिस तरीके से vegetation रहती है उस तरीके से एनिमल्स भी पाए जाते हैं, है ना। अरे इंडिया का मैप नहीं बन रहा है सही से, किस तरीके से मैप, चलो बन गया, ये हुआ मैप इंडिया का। तो हम इस साइड देखेंगे तो यहाँ पे रहता है डिजर्ट, तो यहाँ पे हम देखते हैं कैमल पाए जाते हैं, कैमल। एंड नॉर्थ में हम जाएंगे तो माउंटेन्स है, माउंटेन से यहाँ पे बहुत ज़्यादा बर्फ़ जमी रहती है, तो यहाँ पे जो कोल्ड, जो भी कोल्ड में रह सकते हैं वो वो एनिमल्स पाए जाते हैं, है ना, जैसे कि वाइट बियर हुए, है ना, हिमालयन रीजन में। एंड जो जो इधर हॉट वेदर में रह सकते हैं वो इधर पाए जाते हैं, है ना, जैसे कि गिर वाइल्ड, गिर फॉरेस्ट है, वहाँ पे एशियाटिक लॉयन पाया जाता है, एंड कैमल पाए जाते हैं हमारे वेस्टर्न पार्ट में जो डिजर्ट वाला पार्ट है ना। और यहाँ पे अंडमान निकोबार, अंडमान निकोबार आइलैंड्स भी है, यहाँ पे भी जो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट पाए जाते हैं, तो यहाँ पे भी बहुत सारे एनिमल्स पाए जाते हैं, मैमल्स पाए जाते हैं, रेप्टाइल्स पाए जाते हैं। इस तरीके से हमारे इंडिया में wildlife का डिस्ट्रीब्यूशन है अकॉर्डिंग टू क्लाइमेट, है ना। तो ये हमारा आज का चैप्टर हुआ, हम चैप्टर को यहीं पे ख़त्म करते हैं। एंड then हमारी जो सिक्स क्लास की NCERT है आज वो फिनिश होती है। जो नेक्स्ट, अब नेक्स्ट क्लास में हम देखेंगे सेवेंथ क्लास की NCERT। सेवेंथ क्लास की NCERT को हम नेक्स्ट चैप्टर में डिस्कस करेंगे, है ना। तो आप लोग बने रहिए। Thank you to all of you.